हेलो फ्रेंद्स वेलकम तू नॉलेज मिनिया मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे एंप्लोई की टाइम सीट बना सकते हैं तो फॉर्सली यहां पर मैं टाइम सीट ऑपन कर रहा हूं ताइम सीट में यहां पर देखो Monday to Tuesday मतलब Friday का मतलब लिया है वीग डी का इसाब से और उसकी पर्टिकरिव डेट दिया है टाइमिंग कहां पर हो रहा है टाइम आउट कहां पर हो मतलब उसका हो रहा है सारे बड़ा कुछ भी कर लेता हूँ यहां पर जैसे की कोई भी है जैसे की पर्टिकरिव रहुल शाह ओके तो मैंने यहां रहुल शाह का बना दिया ओके तो Monday Tuesday Friday जो भी है वीग डी की साब से मैं बना देता हूँ कि पांश स्लैश फाइव टॉटासवन एटीन की साब से उसको भी मैं ड्रै कर लेता हूँ कि उसकी साब से और टाइम इन उसका कभी चालो हो रहा है वर्किंग आर्स उसका टाइम इन और यहां पर मैं टाइम में लिख रहा हूँ और टाइम आउट मतलब उसका वर्किंग आर्स खतम होने के बाद फिर टाइम इन फिर से इन फिर से टाइम आउट मतलब उसका वर्किंग आर्स खतम हो गया डिस इस लांच ब्रेक बीच में जो भी आ रहा है तो इसका थर्टीन मतलब खतम हो रहा है एक बचे है और फिर से वो फूर्टीन मतलब दू बचे फिर से चालू कर रहा है और उसका मतलब सेवेंटीन तक उसका मतलब जॉब टाइमिंग है और यहां पर मैं उसको मतलब बीच में कॉपी कर लेता हूं as to become aah भॉक्तो पेसका 10 puff presented on invasive lab जॉब टायमिंग हो रहा है एक इसका 14 मतलब सिच ऑन जॉब unable cafe तो मत्लंब 15 को मतलब वर्किंग चाल हो रहा है और 19 को मतलब उसका बन हो रहा है और यहां पर भी में दे सकता हूँ जैसे कि उसकी जॉब नो बज़े हो उसना चालो किया और ठर्टीन मतलब एक बज़े उसका बन हुआ फिर से चार बज़े मतलब साथ बज़े तक हो जॉब है आपको यसा करना है इसका मतलब लंच टाइमिंग ज्यादा है तो कर सकतो आपकी मर्जी है इसका मैं कॉपी पेस कर लेता हूँ जैसा हमें दिखाना ही है मुझे क्या है यहां पर है तो इसका भी सेम तो सेम में ले ले लेता हूँ यह ले लेता हूँ इसा तो मैं कॉपी एंड कि चांत बजल, चाल ओ रही है ताइम में से माइनस करूँ गा करूंगा मतलब दूनों का add करूँगा तो total Rs मिल जाएंगे मुझे okay confusion है तो मैं फिर से मुख बोल रहा हूं कि 1 बजे से minus कर रहा हूं 7 बजे का और 17 का minus कर रहा हूं 14 का और दूनों का plus करूँगा तो total Rs मुझे मिल जाएंगे और यहां पर देखो sorry पहले आपको मतलब दूनों minus करना तो bracket में लिखना पड़ेगा कि open bracket और इसको minus यहां से है और close bracket और दूनों का additions करना तो यहां पर plus open bracket फिर से 17 minus 14 देखो यहां पर F19 F19 E19 में minus plus यह दूनों का plus I19 मतलब यह है और H19 एंटर किया तो उसने 9 गंटे काम किया है for Monday को okay तो यहां पर देख सकते हो कि मैं उसका क्या कर रहा हूँ अभी कर लिया कि कभी उसने 10 गंटे भी काम किया है सान गंटे भी काम किया है okay total hours और overtime timing भी लिख देता हो ऐसा तो यहां पर okay regular hours मतलब total 9 गंटे का job होती है तो यहां पर मैं लिख देता हो ऐसा थो 8 गंटे का job किया हिसाब से 8 गंटे है तो मैं इसाब से 9 गंटे का कर लेता हूँ 9 इंटू 5 इक्वल तो 45 वरना आपकी मर्जी है तो आप 8 का करने चाहते हो तो 8 कर सकते हो मैंने उपर find किया है 8 to 5 तो आप देख सकते हो 8 पाइज हा 40 ओके तो regular उसका hours कितना हो रहा है यहां पर देख सकते हो कि 40 हो रहा है ओके और इसका मतलब total hours कितना हो रहा है यहां पर total hours उसका नहीं मिल रहा है तो उसको equal to sum ओके equal to sum तो यहां पर देखो मतलब तो मैंने format regular hours ले मैंने लिया है format painter में मतलब इसका भी कर लेता हूं मतलब दुनों का same format हो गया है अभी यहां पर over time hours फाहिंड करना थोड़ा सा यहां पर ध्यान देना बस equal to if conditions क्यों इसका थोड़ी जिर में आपको पता दूँगा कि क्यों हम if conditions regular hours और total hours उसमें से मतलब माइनस करेंगे अभी हम लोग क्या करेंगे regular hours और 43 मतलब क्या होगा total hours आपने जुतना काम किया है वह जदा है किस से जदा regular hours रे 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 से जदा है तो इसमें से माइनस होगा वरना जीरो नहीं ज्यादा हुआ तो जीरो एंटर कि मैजी कर्षकलती हो चुकी है और जस्ट वेट यहां पर डेट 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 कहां पर है ओक्याटड यहां पर नहीं आ रहा है यह मतलब जनरल ले लिया है तो एक काम करेंगे हम लोग यहां पर यूज करेंगे और यहां पर क्लिक करेंगे तो तीन गंटा उसने ज्यादा काम किया है यहां पर देख सकते हो जनरल का था है वह आ रहा है था कस्तम हमने फॉर्म पेंटर से ले लिया तो वह खुद आ जाएगा वह आपको करने के वह ज़रुदी नहीं है अभी तो सब्सक्राइब कर लेता मैं फिर से देखो अभी उसका टोटल मतलब 43 आर्स उसने काम किया और 40 गंटा उसका काम करना है बट उसने तीन गंटा ज्यादा काम किया तो उसमें से मतलब उसकी सैलरी इंक्रीज हो जाएगी अभी 9 बजे से मतलब 7 बजे आ रहा था वह यहां पर सब्सक्राइब करना है तो यहां पर इसा ही उसने किया है कि 9 बजे उसने स्टार्टिंग किया तो उसका टोटल आर्स कितना हो गया 39 हो गया और रेग्लर आर्स 40 मतलब ओवर टाइम उसको हवर मिला ही नहीं बिकोज इसने क्या किया है अभी तब मतलब काम ज्यादा किया ही इस लिए यहां पर 0 लिखा है यहां पर देख सकते हो के 26 पहले आपको के 26 मतलब यहां पर टोटल आर्स ज्यादा हुआ रेकुलर और से तो माइनस होगा वरना जीरो होगा सिंपल सी तो मतलब आप पॉर्मेटिंग करनें आपको सिंपल सी क्राइब यहां आपको विखकर रहेगा है यहां मतलब आपको इस अपनी आप से लिए विगो क्याओ आपको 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 पसंद आया होगा वीडियोर ठैंक्ति पुर वचिंग नोलेज में याजिदे देख झाल झाल